देखिए, दिवाली आ रही है, त्यौहार का सीज़न आ रहा है, ऐसे में मिठाई तो सभी खाते हैं, लेकिन मेरा मतलब मेरा अगर कहना माने तो आप बाहर की बाज़ार की मिठाई ना खाएँ, उतने ही कम खर्च में आप उससे ज़्यादा मिठाई, उतने ही पैसों में उससे ज़्यादा मिठाई बना सकते हैं। तो आज मैं आप लोग के लिए एकदम खाटी पेड़ा लेके आया हूँ, जो खाएंगे ना आपके मुंह में घुल जाएगा ना, आप मुझे मेरा नाम लेंगे, बोलेंगे रोशन, ऐसा ऐसा पेड़ा लेके आया हूँ। तो मैंने चार लीटर दूध लिया है। अब ये दूध जो है गाय भैंस सांड मैं ऐसा नहीं बोलूँगा, ये भैंस का दूध है, आ, मतलब फुल क्रीम दूध है। भैंस का बोलूँ तो मतलब फुल क्रीम ले लीजिएगा दूध, चार लीटर दूध है। आपको कंटिन्यू करछी हिलाते हुए, घपा घपा से हिलाते हुए चलाते रहना है, पकाते रहना है, करछी रोकनी नहीं है आपको। और जब आपको लगे कि चार लीटर दूध की जो क्वांटिटी है पकाते पकाते वो एक लीटर हो गई है, तब उसमें आपको दो सौ ग्राम चीनी डालनी है और दो सौ ग्राम आपको इसमें मिल्क पाउडर डालना है। अगर आप जल्दी बनाना चाहते हैं तो मिल्क पाउडर ज़रूरी है, और इससे ना एक थोड़ी सी रिचनेस अच्छा सा मतलब आएगा और ये जल्दी बन भी जाएगा। अब मिल्क पाउडर और चीनी डालने के बाद है ना, अब तो बिल्कुल भी करछी नहीं छोड़नी आपको, कंटिन्यू आप देख सकते हैं मैं कितनी जल्दी जल्दी करछी को चलाते जा रहा हूँ, और ये भी आपको करना होगा, मतलब करछी चलाते हुए रहना है आपको। जब आपको लगे कि ये थिक हो चुका है थोड़ा, तो इसमें दो से तीन चम्मच आपको देसी घी डाल देनी है और उसके बाद फिर से कंटिन्यू इसको चलाते रहना है, हिलाते रहना। मेन काम इसमें यही है, अगर इसने अभी नीचे पकड़ लिया ना तो आपका पेड़ा बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, ठीक है। अब आप इसकी थिकनेस देख लीजिए, ये मैं आपको अच्छी तरह दिखाऊंगा वरना आपके पेड़े बनेंगे नहीं। ये आप अच्छे से देख लीजिए इसकी कितनी थिकनेस है, आप ये देखिए। हम्म? ऐसा ही आपको करना है, अगर इससे कम हुआ तो भी नहीं बनेगा, इससे ज़्यादा हुआ तो हार्ड बनेगा पेड़ा, ठीक है। ये आपने देख लिया। ये देखिए मैंने दो परात में निकाल लिया, चार लीटर दूध में लगभग डेढ़ किलो पेड़ा मैंने बनाया है, ठीक है। अब क्या करना है, आपको छोटी छोटी ऐसी लोई बना लेनी है। अब ये रिंग आती है, ये देखिए बाज़ार में इजीली अवेलेबल है, वरना आप गोल भी बना सकते हैं, जैसा आप शेप देना चाहें। इससे थोड़ा फील आएगा पेड़े का, तो रिंग में डाल के आपको प्रेस कर देना है और ये बाज़ार जैसा आपको एकदम फील देने के लिए पेड़ा बनके तैयार है। ये चार लीटर दूध में अगर आप फुल क्रीम दूध लेते हैं तो लगभग डेढ़ किलो मैंने पेड़े बनाए हैं। अगर क्वांटिटी में बोलूँ तो लगभग ढाई सौ पेड़े मैंने बनाए हैं। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कैसी बनी है।